So guys, hello and welcome to our YouTube channel So guys, आज की वीडियो में मैं आपको वो सभी methods बताने वाला हूँ जिसके थुरू आप Microsoft Company के अंदर एक internship opportunity को grab कर सकते हैं So जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप Google में किस तरह से internship grab कर सकते हैं So अगर आपने वीडियो भी तक नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद उसको भी जरूर चेक आउट करिएगा उसका link में description और I button में दे दूँगा So guys इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहा है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे वो सभी factors discuss करने वाला हूँ जिसका आपको ध्यान रखना है अपनी preparation के दोरान ताकि आप Microsoft जैसी company को crack कर पाएं So सबसे पहले बात करते हैं Microsoft English mentorship program के बारे में यह Microsoft की थुरू दी जाने वाली सबसे बड़ी opportunity है जिसमें की second year की students apply कर सकते हैं So अगर आप second year में है तो आप definitely इसमें apply कर सकते हैं लेकिन इस साल की application की date है वो अभी जा चुके है तो next year जो second year में students आने वाले है वो definitely इसमें apply करके इसके benefits ले सकते हैं So अब मैं आपको बता दूँ कि basically इस program में होता क्या है So Microsoft Engage Mentorship Program की application submit करने के बाद आपको एक mail आती है फिर जिसमें आपका एक test conduct कराया जाता है Then उस test में select होने के बाद आप इस program में enroll हो जाते हैं After that आपको Microsoft का एक engineer assigned किया जाता है as a mentor जिसके जो आपकी help करता है कुछ certain projects और tasks को complete करने में वहाँ पे आप अपनी एक team बनाते हैं और आप एक teamwork करके कुछ certain projects पे काम करते हैं And आपका mentor time to time आपको guide करता है आपके projects और tasks को complete करने में And साथी साथ company से related काफी सारी important details या information भी आपको बताता है Like how can you prepare for interviews, how can you make an effective resume So इस तरह की कई सारी company से related information आपका mentor आपको देता रहता है So यह जो एक देड़ महिने का session होता है पूरा इस program का उसके थुरू आपको आपके mentor से बहुत ही अच्छे से interact करना है And आपको अपने skills को effective way में show करना है सारे ही projects और tasks को complete करने के लिए क्योंकि आपके लिए आगे चल की बहुत ही beneficial point हो सकता है क्योंकि इसके थुरू आपको एक बहुत ही अच्छी internship opportunity भी मिल सकती है वो depend करता है कि company को जो आपका mentor हो किस तरह का feedback देता है अगर हम इस program के benefits को point out करें तो हमको कई सारे benefits मिलते है जैसे कि हम analyze कर सकते हैं कि organization कैसे work करती है और यहां के जो engineers होते हैं वो आपको कई सारे नई technologies के बारे में सिखाते है तो जैसा कि आपको मैंने बताया था कि यहां के mentors आपकी help करते हैं वहां के projects को complete करने के लिए और आपको साथ ही कई सारे नई technologies भी सिखाते हैं तो यह बहुत ही बड़ी opportunity होती है इस company से connect करने की और साथ ही आपको Microsoft के कई सारे premium products and services का access आपको बिल्कुल free में मिलता है and at last सबसे बड़ा जो benefit है इसका कि आपको एक बड़ा chance मिलता है इस company में internship या फिर pre-placement offer grab करने का और जो सबसे खास बात है इस program की कि इन में participate करने के लिए ऐसा को compensation नहीं होता है कि आपको CS या IT branch से होना जरूरी है आप किसी भी other branch से हैं तो भी आप इसमें apply कर सकते हैं चाहे आप electronics के हैं चाहे electrical है चाहे civil के हैं आप किसी भी branch के हो आप definitely इस इंगेज program में enroll कर सकते हैं इसका benefit ले सकते हैं आपके पास एक और opportunity है जिसकी थुरूं Microsoft में connect कर सकते हैं that is Microsoft Learn Ambassador program यह program all over the year इसके registration open होते हैं आप कभी भी जाकर कि इसमें enroll कर सकते हैं इसकी eligibility के बात करूं तो आपकी age 16 प्लस होनी चाहिए और आप किसी भी एक full-time academic institute में enroll होने चाहिए जैसे कि आप किसी भी college से गर B.Tech कर रहे हैं तो definitely आप इस program में enroll कर सकते हैं आपके पास एक valid identification होना चाहिए जैसे कि आपका college ID इस program में आपको Microsoft से related कई सारी technologies के बारे में बताया जाता है आपके कई सारी new skills को develop करने में आपकी help भी की जाती है और Microsoft की तरफ से आपको और भी कई सारे benefits मिलते हैं तो चलिए उनको one by one discuss करते हैं यह program basically three levels में divided है इस alpha, beta and gold जो सबसे first level है इस alpha कोई भी अगर Microsoft Learn का learning path complete करता है तो उसको एक alpha batch मिलता है और साथ ही उसको कई सारे benefits मिलते हैं जैसे कि उसको Microsoft Azure का 150 USD के credits मिलते हैं monthly and Visual Studio Enterprise का free subscription मिलता है साथी MTC Certification exam voucher भी मिलता है यह MTC Certification means Microsoft Technical Certification जिसकी value बहुत ज़ादा होती है and साथी student ambassador.com का free domain name मिलता है and at last Tech Smith Snagit and Camtasia जैसे premium software बिलकुल free मिलते हैं Okay, so हमारा next level है beta so जो students अपनी community बिल्ट करें other students के लिए कुछ events host करते है उनको beta batch मिलता है and उनके benefits भी और जादा बढ़ जाते है जैसे अभी उनको alpha में जो benefits मिले थे वो तो मिलते ही है साथ में उनको Microsoft के कुछ super cool swags भी मिलते है like Microsoft branded t-shirts, water bottle, bag and इस तरह के और भी amazing products and साथ ही उनको event support and mentorship भी मिलता है वहाँ के engineers उनके लिए mentorship प्रोवाइड करते है और उनकी help करते हैं उनको events को successfully organize कराने में and at last उनको ambassador summit का free access भी मिलता है so बात है अपने third level की तरफ that is gold so जो student ambassador अपने local community से भी अबब जाके को serve करते है so उनको invite किया जाता है gold milestone के लिए and उनके benefits भी और बढ़ जाते है जैसे कि अभी तक उनको alpha और beta में जो भी benefits मिले थे वो तो उनको मिलेंगी पर साथ ही में कोई और भी चीजर भी मिलेंगी जैसे कि उनको कुछ special events या speaking engagements की free access मिलते है and program leadership opportunities मिलती है एक pilot program होता है उसका free participation मिलता है then MVP your Microsoft valuable professional mentorship मिलती है so इस तरह की कुछ different opportunities भी इस level पर आके उनको मिलती है so इस program में apply करने के लिए आपको studentambassadors.microsoft.com website पर आना है then आपको यह page दिखेगा learn student ambassadors का यहाँ पर आपको apply now का button मिलेगा इस पर click कर ले then आपको यहाँ पर अपने Microsoft के account से login करना होगा अगर आपको पास Microsoft की ID नहीं है तो आप पहले वहा sign up कर लें आप इसमें login करके application form में उसको complete करके आप यहाँ पर directly apply कर सकते हैं so इस program में आप कभी प्या करके apply कर सकते हैं इसका link में आपको description में दे दूँगा आप इस video के खतम होने के बाद इस link पर जाकर करके definitely इसमें apply जरूर करें okay so अब हम बात करते हैं CODES program के बारे में so यह Microsoft के थरू provide की जाने वाली एक बहुत बड़ी opportunity है for girls so CODES program सिर्फ और सिर्फ girls के लिए ही organize कराया जाता है so CODES program के थरू आप Microsoft में एक internship भी grab कर सकते हो so इसके लिए आपको कुछ coding rounds देने पड़ते हैं या फिर कुछ hackathons देने पड़ते हैं so अब हम बात करते हैं कि आप CODES community कैसे जॉइन कर सकते हैं so पहले मैं आपको बता दूँ कि CODES community सारे colleges में विजट नहीं करती इसे टॉप टियर कॉलेज में विजट करती है जैसे कि आपके IIT हो गए या फिर NIT में भी आपके जो कुछ selected top NIT है या फिर आपके DTU में, NSIT में या IGDTU में so यह ऐसे colleges में ही विजट करती है so अगर आपको यह जानना है कि आपके college में विजट करती है या नहीं करती है तो आप यह अपने college की placement cell में जाके पता कर सकते हैं अगर आपका college Microsoft में register होगा तो हो सकता है आपके यह company visit करें इस program के साथ और अगर नहीं होगा तो आप इसमें apply नहीं कर सके so इस community का part बनने के लिए सबसे पहले आपको इसका coding round clear करना होगा जो की based होता है on basic data structures and algorithms so in coding rounds में आपके performance की business पे और आपके cgp की business पे आपको further rounds के लिए select किया जाता है and finally four to five girls students को select किया जाता है from each college to join this community so बहुत सी ऐसी girls है जिन्होंने इस opportunity कि थुरू Microsoft जैसी top MNC में internship grab किये and after that PPO's भी grab किये सो अकर आपके college में भी kodis community visit करती है and आप एक girl है so definitely इस program का part जरूर बने so Microsoft की तरफ से जो next opportunity आती है that is code fundu so basically Microsoft का एक hackathon है जिसको कुछ specific colleges में conduct कराया जाता है and इसके थुरू students को direct internship opportunities भी मिलती है इस program का बस यह कि यह disadvantage है कि कुछ colleges के लिए ही restricted होता है जैसे कि आपके IITs, IISCs, NIT वारंगल and BITs so guys मैं आपको बता दूँ कि Microsoft में जित्ती भी internships होती है सब भी paid होती है so अगर आप कोई भी internship grab करते है Microsoft में तो आपको monthly 80,000 rupees का stipend मिलता है so being a second year student it's a big amount so guys यह थी कुछ opportunities जिनकी तुरू आप Microsoft में internship grab कर सकते है so अगर आपका किसी भी तरका कोई question है तो उसको comment session में जरूर पूछें तो फिर मिलते हैं ऐसी किसी amazing सी informative video में so guys if you like the video hit the like button do subscribe the channel and also press the bell icon thanks for watching